हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। हमारा आज का टॉपिक है कौन से ग्रहण में क्या होता है। ये सबको पता होता है कि जब ग्रहण पड़ता है या ग्रहण होता है तो उस टाइम हमारा सन, पृथ्वी और मून, मतलब सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा, इनके ही कारण ग्रहण होता है। लेकिन कौन से ग्रहण में क्या होता है ये कंफ्यूज आता है जब टॉपिक एग्जाम में पूछा जाता है। तो हम इसे ट्रिक से याद करते हैं। हमारी ट्रिक है सूर्य ग्रहण में समा जलता है और चंद्र ग्रहण शाम को आता है। ये तो सबको पता ही होगा कि चंद्र ग्रहण शाम को मतलब रात को ही होता है। तो हमारी ट्रिक में हम देखते हैं पहले सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण में हमने बताया समा जलता है, तो समा में हम एस मतलब सन, एम मतलब मून और ए मतलब अर्थ। इसका मतलब है कि सूर्य ग्रहण में सन और अर्थ के बीच में हमारा मून आ जाता है। इसी पर चंद्र ग्रहण में हम देखते हैं कि शाम को आता है, तो एस मतलब सन, ए मतलब अर्थ और एम मतलब मून। इसका मतलब यह हुआ कि चंद्र ग्रहण में सन और मून के मध्य बीच में या मध्य पृथ्वी आ जाती है। और एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि सूर्य ग्रहण हमारा अमावस्या के दिन होता है और चंद्र ग्रहण पूर्णिमा के दिन होता है।